हम लोग migration chapters जो है इसकेंड लेक्षर तक हो गया है जिसमें हम लोग देखें हैं कि उसकी कारण क्या-क्या है cause factors देखे हुए हैं जिसमें cause factors में हम लोग जो है physical factors और economic factors देखे हैं अभी हम लोग देखेंगे socio-cultural causes इसको हम लोग continue करते हैं socio-culture causes क्या है जिसमें हम लोग देखते हैं कि इस्तरियों का विवा लड़कियों का शादी हो जाने के बाद वो एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर चली जाती है जिसके कारण जिस जाने के कारण वो एक अस्थान से जब दूसरे अस्थान चली जाती है तो क्या कहलाता है वो migrate कर जाती है इसके Sanskriti के कारण वो migrate होता है दूसरा जो है धार्मिक कारणों से भी परवास, लोग धर्म परचार के कारण, यहां वहां कुछ दिन के लिए होते हैं, कुछ समय के लिए होते हैं, कुछ साल के लिए होते हैं, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, धार्मिक कारणों से भी परवास, अब फॉलिटिकल कॉजिस, नेक्स पॉंट जो हम लोगा राजनेतिक कारण से भी परवास होता है कैसे जिसे कहीं आकरमन हो रहा है आकरमन होने की संभावना होती है तो वहां से लोग प्लैन कर जाते हैं तो वहां से माइगरेट कर जाते हैं कहीं पे विजय की प्राप्ति होती है तो वहां पे लोग जाक हुआ है तो माइग्रेट होता है अपने अस्थान को छोड़के हुए उस अस्थान पर चले गए हैं जहां पे उसकी विजय हुई और नेक्स्ट हम लोग देखते हैं बलाद परवासन फोर्स्ट migration जिसमें हम लोग देखते क्या है कि forcefully किसी को migrate किया जाता है लेवर को तो उसको हम लोग क्या कहते हैं बलाद migration forced migration next हम लोग देखेंगे demographic causes demographic causes क्या है demographic में इसमें इसके अंदर गार चीज three main factors हैं जिसमें देखते हैं birth rate, death rate और जो होता है migration जिसमें हम लोग वर्थ rate में क्या होता है जनसें क्या बढ़ता है और death rate में जनसें क्या गरता है उसी तरह थर्थ में हम लोग क्या है या एडूकेशन के लिए ग्रामी एरिया को छोड़ कर वो सहर की और चले आते हैं तो भारत के परवाशन में बहुत से जनान साकिय घट को पर भी निभर करता है कि जिसमें जुआ बर्ग सक्रिय होने के कारण अन्य बर्ग की अपिक्छा अधीक परवास होता है जिसमें छेत्रिय विसमता के कारण जन सेंख्या संसाधन का संतूलन विगर जाता है बिहार एवंग पूर्वी उत्तरपरदेश में जन सेंख्या के दवा में ब्रीधी तथा जन सेंख्या संसाधन संतूलन के विगरने के कारण इन इलाकों में बड़ी संख्या में मजदूर पंजाब की और परवास कर रहे हैं तो जो है जुआ वर्क क्या कर रहे हैं अपनी इंप्लॉइमेंट के कारण रोजगार के लिए क्या कर रहे हैं अपने अस्थान से माइग्रेट हो जा रहे हैं जो हैं बिहार से जा रहे हैं बिहार से कहां की और जा रहे हैं बिहार से पंजाब दिखाए गया उसी तरह जाडखन से अभी पता चल रहा है कि महारास्टा गुजरात और दिल्ली की और परवास अधीक संख्या में किये गये हैं नेक्स्ट जो हम लोग देखेंगे नंबर एक्सपेक्ट मतलब नंबर एक्सपेक्ट ने संख्यापच क्या होता है कि जन संख्या कितनी है और अन्य परदेशों के अंदर आकर बसने वाली संख्या कितनी है अन्य परदेश गए कितने है और आये कितने हैं तो इसको हम लोग किसे रिलेटेट देखते हैं संख्या पक्ष से संख्या पक्ष में हम लोग क्या देखते हैं कि जब वोग अपने देश छोड़के दूसरे प्रदेश में चले जाते हैं उससे हम लोग क्या कहते है आउट माइग्रेशन और जब लोग अन परदेश से किसी परदेश में आकर बसते हैं तो उससे हम लोग क्या कहते है इन माइग्रेशन जिसमें इसमें संख्या बहुत अधिक भी हो सकती है मैधम भी हो सकती है और कम भी हो सकती है अब हम लोग देखेंगे इस्तित्रिता पक्ष जिसमें क्या होता है कुछ परवासन ऐसा होता है लॉंग टाइम के लिए सदा के लिए वे चले जाते हैं ची रस्थाई वहीं पर रहते हैं उससे हम लोग क्या कहते हैं इस्पेलिटी एस्पेक्ट कहते हैं जिसमें अब जो है दो दो चीज जो है हम लोग इंडिया के राफ्रेंस में हम लोग देखते हैं या कोई भी वर्ल्ड के राफ्रेंस में भी देखा जा सकता है कहां पर जनसंख्या जो है अधीक मात्रा में पाई जाती है यह complete हो गया अब two marks का कभी questions आ सकता है कि up curse किसे कहते हैं और परतिकर्स किसे कहते हैं तो यह हम लोग को जानना है कि up curse that means क्या होगा up curse that means अपनी और जब वो आकर्सित करता है तब उससे हम लोग क्या कहते हैं up curse और जब वहां की situation कहीं जो situation है खराब हो तो वो क्या करता है परतिकर्स करता है that means push करता है धाकेलता है अब हम लोग अच्छे से देखते हैं कि up curse क्या है नगरों में उद्योग परिवहान बैपार रथा अन्य ब्योसायों में अजिविकां के बड़े साधन होते हैं वहां पर आधुनैक सुभिद्याय उपलब्ट होती है इसलिए नगरवासी जनसेंख्या चुम्बक की भाती आकरसित करते हैं that means अभी का जो situation चल रहा है ग्रामीन इलाकों के compare में नगरों में क्या हो रहा है उद्योग बैपार और जो है आजिविका के बड़े साधन होने के कारण लोग ग्रामीन से नगर की ओर आते हैं इसलिए ये नगर परवासी जनसेंख्या चुम्बक की भाती काम करते हैं चुम्बक that means अपने ओर क्या करता है एट्रेक्ट कर रहा है इसको हम लोग pool factors बोलते हैं पर्तिकर्स कारक क्या करते हैं किसे करते हैं कि लोग पर्तिकर्स कारकों से भी परवास करते हैं इनमें आजिवी का तथा आधोनिक सुविदाओं की कमी तथा भुकमरी परमुक है सिक्छा, स्वास्त, मनुरंजन, एवं सार्वजनिक सुविदाओं की आभाओ कि कारण भी लोग गाउं को छोड़ कर नगरों में चले जाते हैं जो लोग गाउं में आजिवी का प्राप्ट नहीं कर पाते उन्हें अधिसेस जन से खा कहा जाता है ताट मिन्स इसकी अंतरगत पर्तिकर्स कारक कहां कि जहां पर भुकमरी हो सिच्छा की सुविद्धा अच्छी नहीं है स्वास्त अच्छा ना हो मनरंजन की आभाव हो और सारवाणी की सुविद्धाओं की आभाव है महाँ पर कौन सा फेक्टर्स होता है पर्तिकर्स कारक और वे सभी आजिवी का जिन्हें नहीं मिलता है वो जो है उन्हें हम लोग क्या करते हैं जिन्हें मिल जाता है वो तो गाओं की नगर की और चले गए अपकर्स हो गए उन लोग चुम्बक की भाती वो नगरों में चले गए और जिने जो और बाकी जो सेस रह जाते हैं उन्हें क्या का जाता है अधी सेस जनसेंख्या ये टू माक्स का कुशिंस आ सकता है कि पर्तिकर्स और अफकर्स में क्या डिफरेंस है आगे हम लोग देखेंगे कि पर्वास के परिनाम हम लोग कारण भी देख लिए अब हम लोग क्या देखते हैं पर्वास के परिनाम क्या है Consequences of Migration Consequences of Migration ये पर्वास के परिनाम फॉस्ट देखेंगे हम लोग Economic Consequences इसमें देखते हैं ग्रामीन छेतरों से सहरों की और पर्वास आए के सुरोद बढ़ जाते हैं और देश से बीदेश जाने से बीदेशी मुद्रा की प्राप्ति होती है जिसे हम भोजन, रीन, अदाएगी, उपचा, ब्यवाहिक, उत्स, बच्चों के सिक्षा, क्रीशी, निवेश, गिर्यनेरमान कामों में किया जाता है अब ये इसका पॉजिटिव प्राप्ति हैं तो यह इंतना इंकम होने के कारण ये सब ये जो है अदो भैक्ति का भोजन लिविंग औफ इस्टेंडर जो है हाई हो जाता है अब लिविंग औफ इस्टेंडर हाई हो जाता है लेकिन जिस नगर पर चले जाते वहाँ पर तो उस situation में वहाँ पे जो है उसके negative points हो जाते हैं यति पूर हो तो वो क्या करते हैं वोग जा के ऐसे ही सड़के किनारे अपना निवास करने लगते हैं जिसके कारण नगरों में भीर भार बढ़ गई है और महारास्ता गुजरात गरनाटका तमिलनाडू और दिल्ली जैसे अज़्दोगिक रूप से विक्सित राज्यों में मलीन बस्तियों का विकास होता है ये positive points हैं और ये negative points होई अब हम लोग देखेंगे second जो है परवास के परिनाम में second जनांकीकिया परिनाम में क्या होता है जनांकीकिया परिनाम में नग्रों का विकास होता है हम लोग जानते हैं कि नग्रों का विकास होता है क्या होता है जन संख्या अधीक होती है और वहां से लोग एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर चले जाते हैं अब उदभाव छेत्र से दूस्परभाव क्या होता है उदभाव छेत्र से दूस्परभाव यह होता है जनांकी के परिपरिनाम में यह देखते हैं जो ग्रामीन इलाका से वो नगर की और आते हैं तो वहाँ पे जो नजुवक की संख्या काफी कम हो जाती है और जिससे ग्रामीन और सहरी इलाकों में असंतुलन पैदा हो जाता है ये जनांगी के परिनाम देखने को मिलता है नगर में जो है नौजुवक की जुवाबर्ग अधिक मिलते हैं और ग्रामिन इलाखों में कम मिलते हैं यह परिणाम देखने को मिलता है सामाजिक परिणाम सामाजिक परिणाम क्या होता है परवासियों के दुआरा प्रोदोग की परिवार नहीं हो जाए इसतरी सिक्षा आदी जूडे नए विचारों के नगरों से गाउं में परचार परशार होता है जब वह लोग बाहर जाते हैं तो वह लोग देखते हैं कि हाई टेकनोलोजी फैमिली प्लैनिंग लड़कियों के सिक्षा जो है यह नए नए विचार आते हैं और अपने one positive points को देखते हुए यह सभी कामों में हुए अपना कार ही करते परवास के द्वारा बेभित संस्क्रियोतियों से जुरे जोड़े लोगों का अपसी मेल-जौल बडता है जिसके कारण बेभित संस्क्रिप्यों से मेल-बड दूसरे की कल्चर को देखे हुए मतलब अपने आप में मेल जोल बढ़ाते हैं और संकिरनता से हटकर विचारों में खुला पना जाता है जो नेगेटिव माइंड रहता है इसमें ये पहले के जो विचार होते हैं उसमें थोड़ा सा क्या होता है चेंजे जा जाता है तो यह ह हम लोग देखिए परवास परिणाम अर्थि परिणाम जणानगी थे परिणाम और समजर में अबुतक्र विशत में सांतर सांतर पादवास पडवास इंटासा की। that means हम लोग यह देखते हैं कि यहाँ पर यह indicator जो दिखा रहा है यह अधिक परवास कर रहे हैं इस छेत्र में जिस और यह arrow बनाया गया वो वहाँ से परवास कर रहे हैं और यह rate जो दिया हुआ इससे क्या दिखा जा रहा है कम परवास कर रहे हैं तो हम लोग देख रहे हैं अल्मोस्ट जो यह दिल्ली छेत्र का जो है यह नोईरा यह यह सभी गुर्गाओं यह सभी में अल्मोस्ट जो अधिक परवास ही है और यहाँ पर इधर से भी देखा जा रहा है तो महारास्टा में भी अधिक परवासी आ रहे हैं सभी राज्यों से और कम परवासी में देखा गया है जो रेड वाली लाइन है यह इस तरह का लाइनिंग जो दिया गया है वहाँ कम परवासी एक अस्थान से जो लोग दूसरे अस्थान पर चले जाते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं परवासी अब हम लोग यह हम लोग का continue यह chapters जो है migration हम लोग का complete हो गया next day हम लोग population करेंगे okay thank you